नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the greener grass by Gunjan Tyagi. अगर आप लोग मुझे पहली बार देख रहे हो तो बता दूं, मैं बहुत तरह की लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक्स, रून्स, zibu symbols, हमारे मैजिकल रूट्स, हमारे switch words, हमारी जो मैजिकल कीज, सबके बारे में आप लोगों को बताती हूँ, जिससे आप जो आपकी लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व कर सको और उनको वर्थ लिविंग बना सको, because we all deserve that beautiful life. अब आज बात करूंगी एक ऐसे angel number की जो आपने आते जाते आपके सामने वो ज़रूर देखा होगा, आपने आपने उसके बारे में पढ़ा भी होगा, लेकिन उसको कैसे एग्जैक्टली यूज़ करना है, वो नंबर इतना पावरफुल क्यों है, वो सब आपको पता चलेगा इस वीडियो में। मैं बात कर रही हूँ नंबर 1176 की। जी हाँ, ये नंबर सबसे पहले मैंने कब पढ़ा था? ये पढ़ा था मैंने आई थिंक टेन इलेवन बैक। एक इतनी मेरी जो फर्स्ट विचक्राफ्ट को लेके एक बुक मैंने पढ़ी थी, उसमें ये पढ़ा था। पूरी बुक में कोई नंबर का कहीं डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं था एक्सेप्ट दिस नंबर। ये नंबर के बारे में लिखा था और मैं वही आपको बता रही हूँ। ये नंबर है एक मीडियम ऑफ कॉन्वर्सेशन आपके और उस सुप्रीम डिवाइन एनर्जी के बीच में। जब आप इस नंबर को यूज़ करते हो तो आपका जो मैसेज है वो डिवाइन एनर्जीज तक एकदम सपाट चल के पहुंच जाता है, बहुत जल्दी से पहुंच जाता है। ये जो हमारा नंबर है, इसे ये कहा गया है कि ये नंबर देता है आपको प्रैक्टिकलिटी। प्रैक्टिकलिटी मतलब कि आपको जो प्रॉब्लम आई आपके सामने, आपको पता है क्या उसका सल्यूशन होना चाहिए, आप उसका सल्यूशन निकाल लोगे। आप इस नंबर से अपनी लाइफ में बैलेंस ला पाते हो। बैलेंस चाहे वो आपके रिलेशनशिप्स में हो, आपके वर्क में हो, मनी में हो, किसी भी चीज़ में आपकी लाइफ में आ जाता है। स्पिरिचुअलिटी में हो, बैलेंस आ जाएगा। ये नंबर और क्या करता है, ये नंबर आपको अट्रैक्ट करेगा, लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे जब आप इस नंबर को यूज़ करोगे। Attraction in a positive way, positive way में लाएगा। ये आपका बढ़ाएगा विजडम, ये आपके अंदर लाएगा इनर पीस। इनर पीस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम खुद से झगड़ते रहते हैं ना, तो हम हमारी जो डिज़ायर्स हैं, इच्छा हैं, जो हमारा एम है, उससे पीछे होते जाते हैं। तो inner peace is very important और ये उसमें हमारी हेल्प करता है। अब अकॉर्डिंग टू न्यूमरोलॉजी जो हमारे angel numbers होते हैं ना, वो डिवाइन पावर्स के तरफ से मैसेजेस होते हैं, सिंबल्स होते हैं। तो जब ये नंबर्स हम यूज़ करें, अपने आप हम इनको यूज़ करें, तो क्या होगा, जो हमारा मैसेज है वो डायरेक्टली हमारी यूनिवर्सल जो एनर्जी है उस तक पहुंचेगा और हम बता पाएंगे उन्हें हमें क्या चाहिए और वो हमें वो दे देगा। है ना, कितना सिंपल सी बात। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये नंबर हमें एक्चुअल यूज़ कैसे करना चाहिए। बता तो दिया नंबर के बारे में, यूज़ कैसे करें।
आप इस नंबर को अपने लेफ्ट हैंड पे कहीं भी लिख सकते हो। I would say कि इस नंबर को आप लिखिए ऑरेंज कलर के पेन से। ऑरेंज क्यों? ऑरेंज इसलिए क्योंकि ऑरेंज कलर क्या रिप्रेजेंट करता है? हमारा wishfulfillment. हमें जो हमारी इच्छाएं पूरी करनी है वो ऑरेंज कलर का ये नंबर जो है हमारा angel number, वो हमारी इच्छाओं को पूरा करेगा। ये जो angel number है ना हमारा, ये हमारी जो पॉजिटिव एनर्जीज, पॉजिटिव वाइब्रेशंस है ना, उनको यूनिवर्स तक पहुंचाता है। तो हमने जब इसको ऑरेंज कलर से लिख देंगे तो और भी हमारी जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं, हमारी जो एनर्जी है, हमारी सोच है, वो वहाँ तक पहुँच जाएगी। दूसरा कैसे यूज़ करो, एक पेपर लो, वाइट शीट का पेपर लो, उसमें ऑरेंज कलर का सर्कल बनाओ, अपनी इच्छा लिखो जो आपकी है, ऐसे जैसे वो ऑलरेडी पूरी हो गई है, प्रेजेंट टेंस के फॉर्म में उसको लिख दो। जैसे for example, I am so grateful, मैं बहुत आभारी हूँ, मैं जहाँ चाहता था मैं वहाँ पर काम करने जा रहा हूँ, मैं बहुत आभारी हूँ, मैं जिससे शादी करना चाहता था मेरी उससे शादी हो रही है। जब आपने ऐसे ये सेंटेंस लिख दिया, एक ही विश लिखनी है, सर्कल के अंदर एक ही विश लिखिए और उसके नीचे लिख दीजिए 1176, मतलब आपकी अफर्मेशन या जो आपकी इच्छा है, और ये नंबर आ जाएगा सर्कल के अंदर। ये पूरी चीज़ किससे करेंगे? ऑरेंज कलर के पेन से आप बनाएंगे। दूसरा तरीका आपका ये हो गया। तीसरा, माय फेवरेट, चैंटिंग। चैंटिंग इसकी करते जाओ, विजुअलाइज करते जाओ जो भी आपकी इच्छा है उसको दिमाग में वो सोच रखकर कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हो रहा है, मेरी इससे शादी हो रही है, मैं यहाँ जॉब के लिए जा रहा हूँ, मेरा इतना स्कोर आ गया, मैंने ये कंपटीशन क्लियर कर लिया, और इसकी चैंटिंग करते जाओ। कितनी देर चैंटिंग करो, नंबर ऑफ काउंट्स में मत जाओ, 5 से 10 मिनट तो करो ही करो, और दिन में 2 से 3 बार इसी प्रोसीजर को रिपीट करो। कम से कम ना जब आप किसी चीज़ से, एनर्जी से जुड़ते हो, उसे 2 से 3 वीक्स का टाइम दो, वो आपको रिप्लाई बैक ज़रूर करेगी, बट उसको भी टाइम दो। टाइम देने का मतलब क्या होता है, आप उसकी तरफ रिस्पेक्ट शो कर रहे हो, और कोई भी एनर्जी कब रिप्लाई करेगी, जब आप उसको रिस्पेक्ट दोगे। और हाँ, एक और तरीका आप क्या कर सकते हो, आपने जो वो एनर्जी सर्कल बनाया है जिसमें आपने अपनी इच्छा लिखी और नीचे नंबर लिखा है, आप उसको एक टेबल पे ले जाकर आप पानी का कोई ग्लास उसके ऊपर रख दीजिए और उसको 10-15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, फिर वो पानी पी जाइए। ये प्रोसीजर कम से कम 2 से 3 बार रिपीट करो दिन में। देखो आप कैसे काम करते हो, 2 से तीन, तीन बार दिन में रिपीट करो और कम से कम 2 टू 3 वीक्स का टाइम दो। ये चीज़ रोज़ रोज़ करो, रिजल्ट्स ज़रूर मिलेंगे। पिलो टेक्निक भी कर सकते हो, मतलब कि अपना ना ये नंबर लिख दिया, अपनी विश लिख दी और पिलो के नीचे रखकर रात को सो गए, वो भी कर सकते हो। और सैट्स ज़रूर कर सकते हो इसके साथ। इस नंबर की चैंटिंग करते करते अपना विजुलाइज करते हुए क्या आपकी इच्छा है, go to sleep, skin, uh, state akin to sleep करते हुए सो जाओ तो भी इच्छा ज़रूर पूरी होगी।
छोटे छोटे तरीके होते हैं, लेकिन आपको इनके लिए कंसिस्टेंसी दिखानी होती है। करो, रोज़ करो, क्योंकि वाइब्रेशंस अभी लो है ना, पहुंच जाएंगी वहाँ तक, और जब वहाँ तक पहुंच जाओगे तो you can manifest any desire. छोटा सा लॉजिक है, समझ जब आ जाता है ना तो सारी Wishes इजीली हम अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये है मैजिक हमारे इस magical angel number का 1176। सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। हमने बहुत जगह इसका देखा है कि 1176 हरे कृष्णा, अगर आप ग्रीन तारा माँ को मानते हो तो ग्रीन तारा माँ का जो मंत्र है उसकी भी चैंटिंग इसके साथ कर सकते हो, 1176 करके कर सकते हो। ओम तारे तू तारे तू रे सोहा 1176, वो भी आप कर सकते हो। बहुत ब्यूटीफुल नंबर है, तरह तरह से इसको यूज़ करो, अपनी Wishes को Manifest करो। इसी विश के साथ मैं ये वीडियो एंड करती हूँ कि बहुत जल्द ये नंबर आपकी लाइफ में लाएगा मिरेकल्स और आपकी हो जाएंगी Wishes grant. Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe and जय सिया राम।